जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपके अपने Amrit sadhana भक्ति चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक विशेष मंत्र बतलाने वाली हूँ जो कि दीपक को प्रकाशित करने के समय हमें उच्चारण करना चाहिए। दोस्तों, ये तो आप सब जानते ही हैं कि हमारी संस्कृति में, हमारे हिंदू धर्म में दीपदान का कितना बड़ा महत्व होता है। हम लोग अपने घरों में भी नित्य प्रति सुबह सवेरे दीपक प्रज्वलित करते हैं, भगवान की कृपा को पाने के लिए, उनके आशीर्वाद को पाने के लिए, उनकी प्रसन्नता के लिए हम दीपक जलाकर ही पूजन करते हैं। चाहे आप आरती के लिए दीपक जला रहे हैं, चाहे अपने मंदिर में दीपक जला रहे हैं। तो दोस्तों, ये जो मंत्र मैं आप लोगों को बता रही हूँ, ये दीपक को प्रज्वलित करते समय आप लोगों को जरूर बोलना चाहिए। इससे जो आप दीपदान करते हैं वो महान पुण्य फलदायी हो जाता है और जिसके निमित्त आप इस दीपक का दान कर रहे हैं, इस दीपक को प्रज्वलित कर रहे हैं, आपकी पूरी सच्ची भावना के साथ इस दीपक की लो, इस दीपक का प्रकाश भगवान के चरणों तक जरूर पहुंचता और आपकी जो मनोकामनाएं हैं, जिस हेतु आप इस दीपक को प्रज्वलित कर रहे हैं, वो भी आपके पूजनीय जो देवी देवता हैं, आपके आराध्य हैं, आपके इष्ट देव हैं या आपके पितृ देवी देवता हैं, उन सब के लिए पूर्णतः समर्पित हो जाती है। दोस्तों, दीपक होता है उजाला देने के लिए, अंधेरों का नाश करने के लिए। तो दोस्तों, दीपक को ज्ञान का प्रतीक भी माना जाता है। अज्ञानता के अंधेरे को नष्ट करके ज्ञान के प्रकाश को फैलाने वाला जो आप दीप प्रज्वलित करते हैं, वह एक छोटा सा दीपक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रभाव रखता है, बहुत शक्ति है इसके अंदर। तो आइए दोस्तों, मैं आप लोगों को इस मंत्र को बता देती हूँ जो आपको दीपक को प्रज्वलित करते समय जरूर करना चाहिए। इस मंत्र के साथ अगर आप दीपक को प्रज्वलित करते हैं तो आपका जो दीपक है वो बहुत ही प्रभावी हो जाता है और आपका यह दीपदान बहुत ही पुण्य फल देने वाला होता है। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप लोगों को जरूर पसंद आएगी। तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आप वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि चैनल पर अपलोड होने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। दोस्तों, आप किसी भी विशेष पूजा के लिए दीपक को प्रज्वलित कर रहे हैं, अपने घर पर पूजा कर रहे हैं या आप किसी और निमित्त से दीप दान कर रहे हैं, तो उस समय पर आपको यह मंत्र जरूर बोलना चाहिए। मंत्र इस प्रकार से रहेगा: दीप ज्योति परब्रह्मा, दीप ज्योति जनार्दना। एक बार आप फिर से उच्चारण कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आप लोगों को बिल्कुल आराम से सहजता के साथ इस मंत्र को बता रही हूँ, आप स्वयं करके देख लीजिएगा। दीप ज्योति परब्रह्मा, दीप ज्योतिर्जनार्दनः।
दीपो हरतु मे पापम दीप ज्योतिर्नमोस्तुते। दोस्तों, इस प्रकार से इस मंत्र के उच्चारण के साथ आप लोग दीप को प्रज्वलित कीजिएगा। आपका जो दीपदान है वो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा प्रभावी हो जाएगा। इसका बहुत ही बड़ा प्रभाव आप लोगों को देखने को मिलेगा। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोगों को जरूर पसंद आई होगी। तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अगर चैनल पर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि चैनल पर अपलोड होने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। वीडियो अगर पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में जय माता दी जरूर लिखिए। ओके दोस्तों, तो फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। जय श्री कृष्णा।